सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आफ्ताब और भाई हर बार की तरह मैं आपके लिए लेके आ गया हूं एक फ्रेश और एक कमाल वीडियो। Apache RTR 180 का competitor Bajaj Pulsar 180 finally India में लॉन्च हो चुका है। आ, वैसे तो इसके प्राइसेस में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन अगर हम आ, बात करेंगे इसके power performance, safety, suspension system, tyre wire, ये सब के बारे में, तो ये कहीं ना कहीं Apache RTR 180 बहुत पीछे छूट जाता है Bajaj Pulsar 180 से। तो वैसे तो इस दोनों ही गाड़ियों का कोई कंपैरिजन नहीं बनता है, क्योंकि ये दोनों ही गाड़ियाँ अपनी अपनी कंपनी के सबसे धुरंधर गाड़ियाँ हैं। लेकिन फिर भी बहुत सारे मैसेजेस, बहुत सारे कॉल्स आने के बाद से मुझे मजबूरन में ये वीडियो बनाना पड़ा है। लेकिन कोई बात नहीं, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर अभी तक ये चैनल आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन दबा ले। मैं आपके लिए डेली इसी तरह के बाइक से जुड़ी हुई जानकारियाँ लेके आते रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं इस दोनों ही बाइक के पावर परफॉर्मेंस से। Apache RTR 180 में आपको 16.56 bhp का पावर मिल जाता है 8500 आरपीएम पे, जबकि Bajaj Pulsar 180 में आपको 16.78 bhp का पावर मिल 8500 आरपीएम पे। यहाँ पे आप देख रहे हैं Bajaj Pulsar में थोड़ा सा पावर ज़्यादा मिल रहा है। अगर बात करेंगे मैक्सिमम टॉर्क का, तो Apache RTR 180 में आपको 15.5 Nm का मैक्सिमम टॉर्क मिलता है 7000 आरपीएम पे, जबकि Bajaj Pulsar 180 में आपको 14.52 Nm का टॉर्क मिलता है 6500 आरपीएम पे। जहाँ पे आप देखेंगे तो कहानी थोड़ा सा उल्टा हो जाता है, क्योंकि Apache में थोड़ा सा पावर कम मिल रहा है तो टॉर्क ज़्यादा मिल रहा है, और बजाज में थोड़ा सा पावर ज़्यादा मिल रहा है तो टॉर्क कम मिल रहा है। अगर बात करें इस दोनों ही गाड़ी के सीसी के बारे में, तो Apache RTR 180 में आपको 177.4 सीसी का ऑयल कूल्ड इंजन देखने को मिल जाता है, जबकि Bajaj Pulsar में आपको 178.6 सीसी का एयर कूल्ड इंजन देखने को मिल जाता है। Apache RTR 180 में आपको dual mode digital ignition system मिल जाता है, जबकि Bajaj Pulsar 180 में आपको DTSI यानी digital twin spark ignition system मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियों में आपको 40 kmpl का माइलेज क्लेम किया जाता है। अगर बात करें इस दोनों ही गाड़ियों के ब्रेक सस्पेंशन सिस्टम के बारे में, क्योंकि भाई जान है तो जहान है, तो इसलिए सेफ्टी फीचर्स के बारे में जानना थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूरी है। तो Apache RTR 180 में आपको फ्रंट में आपको 270 mm का डिस्क देखने को मिल जाएगा, जबकि Bajaj Pulsar में 280 mm का। रियर में आपको Apache 180 RTR में 200 mm का डिस्क देखने को मिलेगा, जबकि Bajaj Pulsar में आपको रियर में 230 mm का डिस्क देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इस दोनों ही गाड़ियों के टायर साइज के बारे में, तो Apache में आपको नाइन्टी नाइन्टी सेवेंटीन का ट्यूबलेस टायर फ्रंट में देखने को मिलेगा। सेम वही टायर आपको Bajaj Pulsar के फ्रंट में भी देखने को मिलेगा। अगर बात करें Apache के रियर टायर साइज के बारे में, तो रियर में आपको वन टेन एटी सेवेंटीन का टायर रियर में ट्यूबलेस टायर रियर में देखने को मिलेगा Apache में, लेकिन pulsar में आपको वन ट्वेंटी एटी सेवेंटीन का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेगा। अगर बात करें इसके सस्पेंशन सिस्टम के बारे में, तो Apache में आपको telescopic fork suspension system front में देखने को मिलेगा, जबकि pulsar में आपको telescopic with anti friction bush suspension system front में देखने को मिलेगा। अगर बात करें रियर सस्पेंशन सिस्टम के बारे में तो Apache में आपको एम आई जी यानी monotube inverted gas suspension system आपको रियर में देखने को मिलेगा, जबकि बजाज में आपको five way adjustable nitro shock absorber rear में देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस दोनों ही गाड़ियों के कुछ मेजर हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में तो स्टैंड अलार्म जो कि pulsar में दिया हुआ है, Apache में नहीं दिया है। लो एल इंडिकेटर जो कि Apache में दिया है, pulsar में नहीं दिया। क्लॉक Apache में दिया है, pulsar में नहीं दिया है। और इस दोनों ही गाड़ियों में आपको halogen headlamps and LED tail lamps देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं इस दोनों ही गाड़ियों के प्राइसिंग के बारे में। तो Apache RTR का जो प्राइस है वो एक लाख चार हज़ार सात सौ बीस रुपीज़ है एक मुंबई शोरूम के हिसाब से। एंड Bajaj Pulsar का जो प्राइस है वो एक लाख चार हज़ार सात सौ अड़सठ रुपीज़ है एक मुंबई शोरूम के हिसाब से। प्राइस के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो दोनों ही गाड़ियों में कुछ ज़्यादा प्राइस डिफरेंस नहीं है, लेकिन दोनों ही गाड़ियों में power performance, features and safety features, suspension, ये सब के मामले में कहीं ना कहीं Bajaj Pulsar बहुत पीछे छोड़ देता है Apache RTR 180 को। तो दोस्तों अगर मैं फाइनली अपना ओपिनियन बताऊं कि इस दोनों ही गाड़ियों में से आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए, तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप Bajaj Pulsar, क्योंकि यहाँ पे आपको बेहतर पावर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, बेहतर ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलेगा एंड बहुत सारे चीज़ें जो हैं जो कि Apache में नहीं मिलता है और लेकिन Bajaj Pulsar 180 में आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये रहा है कंप्लीट वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर अभी भी आपका कोई डाउट है, कोई सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए हेलमेट लगाइए, सीट बेल्ट पहनिए और सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।